नमस्कार दोस्तों, लक्ष्य Prakash में आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आपके मोबाइल में भी गूगल फ़ोटोज़ एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रहा है, जी हाँ दोस्तों, गूगल फ़ोटोज़ एप्लीकेशन नहीं चल रहा है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हो। जब भी आप अपने मोबाइल में गूगल फ़ोटोज़ एप्लीकेशन को ओपन कर रहे हो लेकिन ये जो है एप्लीकेशन काम नहीं कर रहा है, तो गाइस आज मैं आपको दो से तीन ऐसे तरीके बताऊंगा जिससे कि दोस्तों आप गूगल फ़ोटोज़ की ओपन प्रॉब्लम को आप ठीक कर पाओगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारी इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले गाइस आपको करना क्या, अगर आपके मोबाइल में गूगल फ़ोटोज़ एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रहा है तो सबसे पहले तो गाइस आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स में जाना है। मोबाइल की सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर आपको ऐप्स का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको ऐप्स या फिर एप्लीकेशन मैनेजमेंट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उस ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको जो है मैनेज ऐप्स पर आपको क्लिक करना है। मैनेज ऐप्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको गूगल फ़ोटोज़ एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको ढूंढ लेना है। अगर आपको यहाँ पर एप्लीकेशन नहीं मिल रही है तो सर्च बार पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको गूगल फ़ोटोज़ यहाँ पर आपको सर्च करना है। जैसे आप गूगल फ़ोटोज़ यहाँ पर सर्च करोगे तो यहाँ पर आपको जो ये एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर मैं गूगल फ़ोटोज़ करके यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ। तो गाइज़ यहाँ पर जैसे आप गूगल फ़ोटोज़ करके सर्च करोगे यहाँ पर आपको जो एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगा। अभी यहाँ पर जो है फ़ोटोज़ एप्लीकेशन नहीं आ रही है तो मैं यहाँ पर जो है ओनली फ़ोटोज़ करके यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो गूगल फ़ोटोज़ एप्लीकेशन यहाँ पर आ चुकी है। जैसे आप फ़ोटोज़ करके सर्च करोगे तो गूगल फ़ोटोज़ एप्लीकेशन मिल जाएगी। इसके बाद आपको जो इस एप्लीकेशन का फोर्स स्टॉप और क्लियर डेटा कर लेना है। फोर्स स्टॉप करने के बाद यहाँ पर आपको क्लियर डेटा पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको मैनेज स्पेस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो है इस डिलीट ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिससे कि दोस्तों सारा डेटा जो है क्लियर हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर सारा डेटा क्लियर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर क्लियर डेटा पर क्लिक करने के बाद क्लियर कैच पर क्लिक करने के बाद ओके पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको फोर्स स्टॉप, क्लियर कैच और क्लियर डेटा करने के बाद यहाँ से आपको बाहर आना है। और अब गाइस आप जो है अपने मोबाइल में गूगल फ़ोटोज़ एप्लीकेशन को ओपन कर सकते हो, शायद से जो है प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। लेकिन दोस्तों फिर भी अगर आपकी गूगल फ़ोटोज़ में प्रॉब्लम आ रही है, काम नहीं कर रहा है, तो प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको आपको जो है गूगल फ़ोटोज़ एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना चाहिए। दोस्तों यहाँ पर आपको जो है फ़ोटोज़ एप्लीकेशन करके आपको सर्च करना और आपके सामने गूगल फ़ोटोज़ एप्लीकेशन आ जाएगी। यहाँ पर आपको जो है गूगल फ़ोटोज़ करके सर्च करना होगा। जैसे आप गूगल फ़ोटोज़ करके सर्च करोगे तो यहाँ पर आपको गूगल फ़ोटोज़ एप्लीकेशन मिल जाएगी। अगर आपकी इस एप्लीकेशन पर कोई अपडेट आया, कुछ इस प्रकार से अपडेट शो हो रहा है, तो अपडेट पर क्लिक करने के बाद ये जो है एप्लीकेशन अपडेट होना स्टार्ट हो जाएगी। तो इसे आपको कम्प्लीटली अपडेट होने देना है और अपडेट करने के बाद आपकी जो है प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। और अपडेट होने के बाद अब जो है आप अपने मोबाइल में गूगल फ़ोटोज़ एप्लीकेशन को ओपन कर सकते हो। इसके बाद आपके मोबाइल में जो है ये एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी और सही से वर्क कर ले, करने लगेगी। तो गाइज़ कुछ इस प्रकार से आप इन दो दो तरीक़ों से आप जो है गूगल फ़ोटोज़ एप्लीकेशन की ओपन प्रॉब्लम को आप ठीक कर सकते हो। अभी गाइज़ ये अपडेट हो रहा है इसलिए ओपन नहीं हो रहा। कम्प्लीटली अपडेट होने के बाद जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे उसके बाद ये एप्लीकेशन आपके मोबाइल में सही से वर्क करेगा और कम्प्लीटली ओपन हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप गूगल फ़ोटोज़ एप्लीकेशन की आप ओपन प्रॉब्लम को आप ठीक कर सकते हो। तो गाइज़ कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर देना। और गाइज़ अब आप देख सकते हो यहाँ पर Google photos application completely update हो चुका है। इसके बाद ओपन पर क्लिक करने के बाद ये एप्लीकेशन आपके मोबाइल में ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो गूगल फ़ोटोज़ एप्लीकेशन यहाँ पर ओपन हो चुकी है। तो इस प्रकार से आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो।